ये मेरे साथ वाकई हुआ मैंने अपनी पत्नी से कभी उनकी जाती नहीं पूछी मैंने खुद को हर ढांचे से अलग कर लिया है मैं किसी भी ढांचे में नहीं हूँ तो मैंने उनकी जाती भी नहीं पूछी तो मैंने बस सभी को बता दिया कि मैंने शादी कर लिए हैं वो बोले कब कहां कैसे हमें लगता है कि आजकल माता-पिता कई पहलूओं में अपने बच्चों के लिए खुले विचार रखते हैं हाला कि जब इंटरकास्ट मैरेज की बात आए तो लोग आज भी पुराने खयालों के हैं और वे एक ऐसी लकीर खीच देते हैं जिसे बच्चे पार नहीं कर पाते क्या ऐसा सिर्फ समाज के डर की वज़ा से है जैसा की कहा जाता है सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग तो युवा होने के नाते हम माता पिता को मनाने के लिए क्या कर सकते हैं ताकि उन्हें इस सामाजिक डर से बहार ला पाएं देखिए डर शायद सिर्फ इस बारे में ना हो की कोई क्या कहेगा हमें जाती व्यवस्ता को समझना होगा की वो है क्या इससे पहले कि मैं ये कहूँ, मैं चाहता हूँ कि आप ये समझें कि मैंने कभी किसी से ये नहीं पूछा कि आपकी जाती क्या है, क्योंकि ये बात कभी मेरे मन में आती ही नहीं है तो मैं इंटर कास्ट मैरेज के खिलाफ हूँ क्योंकि अब कोई ये एक लाइन लेकर मुझे मुसीबत में डाल देगा, लेकिन मैं ऐसा करता रहता हूँ क्योंकि ये ही उदेश है मैं इंटरकास्ट मैरिज के खिलाफ हूँ क्योंकि सबसे पहले आप खुद को एक जाती का मानते ही क्यों है और फिर दूसरी जाती से जुड़ना चाहते हैं जब मैं युवा था अगर मुझे किसी से शादी करनी है तो मुझे जाती की परवाही नहीं थी मैंने कभी नहीं पूछा ये मेरे साथ वाकई हुआ मैंने अपनी पतनी से कभी नहीं पूछा कि उनकी जाती क्या है मैं बस एक दिन घर आया और पिता जी से बोला मैं इस लड़की से शादी कर रहा हूँ वे बोले वो कौन है मैंने उनका नाम बताया मुझे सिर्व उनका पेट नेम पता था उनका पूरा नाम भी नहीं पता था क्यूंकि मैं उन्हें वही बुलाता था फिर उन्होंने पूछा उसके पिता कौन है मैंने कहा मुझे नहीं पता मैं बोले क्या तुम्हें पिता का नाम नहीं पता और तुम उससे शादी कर लोगे मैंने कहा मैं बस इस लड़की से शादी करना चाहता हूँ मुझे उनकी पिता से शादी नहीं करनी ना ही उनकी संपत्ती से, ना खांदान से मैं बस लड़की से शादी करना चाहता हूँ वो किस जाती की हैं? मैंने कहा मुझे नहीं पता क्या तम उनकी जाती भी नहीं जानते मैंने कहा मुझे नहीं पता क्योंकि जो लोगों ने मुझे बताया है उसके अलावा मुझे खुद अपनी जाती कहीं महसूस नहीं होती मैंने खुद को हर ढांचे से अलग कर लिया है मैं किसी भी ढांचे में नहीं हूँ तो मैंने उनकी पत्नी से कह दिया, कि तुम मेरी पत्नी हो, बस, वो बोली बस ऐसे ही, कोई गवा नहीं, कोई व्यवस्ता नहीं, फूल माला भी नहीं, मैंने कहा देखो, कोई भी गवा, मुझ पर कोई बात नहीं थोप सकता, जब मैं कुछ कहता हूँ, तो बस, मैं उससे पीछे नहीं हटू मैंने कहे दिया, तुम मेरी पत्नी हो, बस हो गया, तो मैंने आकर सभी को बता दिया, कि मैंने शादी कर ली है, वे बोले कब कहां कैसे, आप उसकी जिंता ना करें, ये मेरी पत्नी है, बात खत्न, तो मैं कह रहा हूँ, कि आप खुद को एक जाती का क्यूं मानते हैं, और कौशल सिखाने का यही एक मात्र तरीका था. मान लीजिए, आपके पिता सुनार हैं. वे आपकी शादी एक अन्य सुनार से ही करेंगे. क्यूंकि बच्छपन से आपने सुनार की मदद की हैं. आप जानते हैं कि ये काम कैसे किया जाता है. मान लीजिए, वे आपकी शादी लोहार से करा देते हैं. तो आप उस घर में जाकर परिशान हो जाएंगे. और आप उस बारे में कुछ नहीं जानते. क्यूंकि ग्यान सिर्फ परिवार के जरीए ही दिया जाता था. आज हम नहीं जानते कि इनके पिता क्या करते हैं, पर ये इंजिनेर बन गए हैं. हम नहीं जानते कि आपके पिता क्या करते हैं, पर आप बायालोजी के शेत्र में हैं. क्यूंकि हमारे पास संस्थाएं हैं जो शिक्षा देती हैं. जब वो संस्थाएं नहीं थी और सिर्फ परिवार में शिक्षा मिलती थी, तब हम उसे बिगाड़ना नहीं चाहते थे, तो हमने वो बनाए रखा, आब उसकी कोई जरुवत नहीं है, जाती विवस्था के एक हिस्से का अब कोई मतलब नहीं है, लोगों के जाती से जुड़ में कुछ गलत हो गया, आप बीमार हो गया, वो बीमार हो गया, दुरगटना हो गयी, कुछ हो गया, अब आप सिर्फ अपनी जाती वालों से मदद मांग सकते हैं, आप किसी और के दरवाजे पर दस्तक देंगे, तो वो अपना दरवाजा नहीं खोलेंगे, आपको अपनी जाती के पास जाना होगा, अगर आप कहेंगे मैं इस जाती का हूँ, तो वो कहेंगे आईए हम आपके लिए कुछ करते हैं, तो ये सामाजिक सुरक्षा है, जो आज भी मौझूद है, शेहरी इलाकों में शायद इससे फरक नहीं पड़े, क्योंकि आपके पास इंशॉरंस लेकिन गाउं में, अगर आप अपनी जाती से पूरी तरह से अलग हो जाएं, तो आप बिलकुल खुद पर निर्भर होंगे, अगर कुछ गलत हो, तो कोई आपके मदद नहीं करेगा, तो ये सामाजिक सुरक्षा का सिस्टम है, इसकी चिंता मत कीजिए, कि इंटर कास्ट म नहीं पड़ेगा, वो बस गायब हो जाएंगी. कर दो कर दो कर दो कि अलग हो जाएंगी.